मैं हूं सईद नूरान और आप देख रहे हैं Indian Media Book. आज की स्पेशल रिपोर्ट Union Budget 2021 पर फाइनेंस मिनिस्टर NirmalaSitharaman ने Union Budget 2021 पेश किया। उन्होंने बहिश खाता या ब्रीफकेस में नहीं, एक डिजिटल तरीका इस्तेमाल किया। उन्होंने टैबलेट के ज़रिए पार्लियामेंट में बजट पेश की। ग्लोबल पैंडमिक के बाद ये पहला बजट था और 2021 एक ऐतिहासिक साल है जिस पर देश की नज़रें हैं। इतने सारे मुश्किलों के बावजूद भी मोदी सरकार ने किसी भी तरह का मेजर रिलीफ किसानों के लिए नहीं दिया है। बजट की कुछ खास बातें हैं जो मैं आपको बताना चाहती हूँ। फाइनेंस मिनिस्टर ने कहा कि आत्मनिर्भर भारत पैकेज और कई सारे ऐसे योजनाएं थे जो कोरोना के समय ही लागू कर दिए गए थे ताकि इकोनॉमी की रफ्तार बढ़ती जाए। आत्मनिर्भर पैकेज में कुल 27.1 लाख करोड़ रुपए जारी किए गए थे। फाइनेंस मिनिस्टर ने आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना को ऐलान करते हुए उसके साथ ही स्वच्छ भारत मिशन को भी बढ़ाया, जिसके तहत सिटी में अमृत योजना को भी बढ़ाया गया, जिसके लिए 2.87 करोड़ के पैसे अलॉट किए गए। कैपिटल एक्सपेंडिचर में 5.54 लाख करोड़ का प्रपोजल और हेल्थ बजट में 94,000 करोड़ के बजट को बढ़ाते हुए 2.35 लाख करोड़ को कर दिया। इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर बजट में कई सारे प्रोजेक्ट्स को लॉन्च किया गया। 1100 किलोमीटर का हाईवे केरला में बनेगा और 675 किलोमीटर्स का हाईवे वेस्ट बंगाल में बनेगा और 9000 करोड़ का हाईवे प्रोजेक्ट आसाम में जारी हो चुका है। तमिलनाडु में नेशनल हाईवे के प्रोजेक्ट के कॉस्ट को 1.3 लाख करोड़ के तहत बनाया जाएगा और केरला के प्रोजेक्ट को 65,000 करोड़ और आसाम के प्रोजेक्ट को 3.400 करोड़ अलॉट किए गए हैं। फाइनेंस मिनिस्टर ने असेंबली इलेक्शन वाले राज्य वेस्ट बंगाल के लिए 25,000 करोड़ का सड़क परियोजनाओं को घोषित किया है और the national rail scheme 2030 तैयार हो चुकी है। कल 1.10 लाख करोड़ का बजट रेलवे के लिए दिया गया था। पावर सेक्टर के लिए सरकार की ओर से 3 लाख करोड़ के स्कीम जारी हो चुकी है, जिसमें देश भर में बिजली से जुड़े इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत बनाया जाएगा। इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूमर्स को डिस्ट्रीब्यूटिंग कंपनीज के विकल्प देने के लिए नियम बनाए जाएंगे। फाइनेंस मिनिस्टर ने पीपीपी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत 2000 करोड़ का प्रोजेक्ट लॉन्च किया है, जिसमें 7 पोर्ट्स बनाए जाएंगे। अर्बन एरियाज़ में ट्रांसपोर्ट सिस्टम में सुधार लाने के लिए 18,000 करोड़ का प्रोजेक्ट का घोषणा की गई। रेलवेज़ में 2021 और 22 के बजट में 1,10,055 करोड़ दिए गए हैं, जिसमें 1,07,100 करोड़ सिर्फ कैपिटल एक्सपेंडिचर के लिए है। फाइनेंस मिनिस्टर ने कहा है कि ब्रॉडगेज रेलवे लाइन पर पूरी तरह से इलेक्ट्रिफिकेशन का काम दिसंबर 2023 तक पूरा हो जाएगा। सरकार ने 2 लाख करोड़ स्टेट और ऑटोनोमस बॉडी को कैपिटल एक्सपेंडिचर को पूरा करने के लिए मुहैया किया है। एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड को बढ़ाकर 40,000 करोड़ कर दिया गया है और माइक्रो इरिगेशन प्रोजेक्ट के फंड्स को दुगना करते हुए 10,000 करोड़ कर दिया है। सोशल सिक्योरिटी के दायरे में कॉन्ट्रैक्चुअल एम्प्लॉयज़ को भी शामिल किया जाएगा।
लाल लद्दाख में सेंट्रल यूनिवर्सिटी की स्थापना की जाएगी। एक देश एक राशन कार्ड योजना में 32 राज्यों को इम्प्लीमेंट किया जाएगा। कॉन्ट्रैक्ट वर्कर्स, बिल्डिंग और कंस्ट्रक्शनल वर्कर्स के बारे में सारी जानकारी रखने के लिए सरकार ने एक पोर्टल बनाने का प्रस्ताव रखा है। नेशनल एजुकेशनल पॉलिसी के तहत नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन एनजीओ के साथ मिलकर 10 नए स्कूल्स, आर्मी स्कूल्स की स्थापना की जाएगी और 15,000 स्कूल्स को मजबूत किया जाएगा। स्टार्टअप कंपनीज में सरकार 1% कंपनीज को उनके पेड कैपिटल पर बिना किसी प्रतिबंध यानी रिस्ट्रिक्शंस के बगैर बढ़ने की अनुमति देगी। आईडीबीआई बैंक के अलावा सरकार और दो बैंकों को अपने अंडर लेने की योजना बना रही है जो डिसइन्वेस्टमेंट के अंडर आएंगे। सरकार ने पिछले बजट के बाद से दोनों फ्यूल्स पर एक्सेस ड्यूटी पर 13 टू 16% प्रति लीटर पर बढ़ोतरी की थी और इस साल बजट के बाद पेट्रोल और डीजल के प्राइस में किसी भी तरह का बदलाव नहीं आया है, चेंज नहीं आया है। Union Budget 2021 में कर्नाटका के लिए प्रोजेक्ट्स अलॉट की हैं, जहां बैंगलोर टू चेन्नई 278 किलोमीटर्स का एक्सप्रेस हाईवे बनाया जाएगा और प्रोजेक्ट की अनुमति दे चुके हैं। 85.19 किलोमीटर्स का मेट्रो लाइन बनाया जाएगा, जिसके प्रोजेक्ट के लिए 14.788 करोड़ रुपीस दे चुके हैं और ये metro line central silk board junction से के आर पुरम और के आर पुरम से लेकर कर्नाटका इंटरनेशनल एयरपोर्ट तक जाएगी। इस Union Budget के बाद जो चीज़ें सस्ती हुई हैं वो है insurance, steel, copper, nylon clothes, silk and cotton, gold और गोल्ड बार्स, सिल्वर, सिल्वर बार्स और आयरन। और इस Union Budget के बाद जो चीज़ें महंगी हुई हैं वो है पेट्रोल और डीजल, एलईडी लैंप्स, रेफ्रिजरेटर और एयर कंडीशनर के compressors, mobile phones, mobile phone chargers और उसके components, mobile phone parts, finish leather products, solar cells, raw silk, raw cotton, imported automobile parts और इम्पोर्टेड जेमस्टोन्स। सरकार ने शुरुआत से लेकर आखिर तक प्राइवेटाइजेशन के ऊपर नहीं लेकिन मोनेटाइजेशन के ऊपर स्ट्रेस किया है। मोनेटाइजेशन प्राइवेटाइजेशन का ही एक अलग तरीका है। सरकार ने आत्मनिर्भरता के थ्रू कई सारे एसेट्स को बेच बेचने की बात भी की है। उन्होंने कई सारे gas lines, oil lines, pipe lines, इन सब को बेचने का कहा है। और जीवन बीमा, जीवन बीमा एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन था, अगर सरकार किसी डेप्ट में या फाइनेंशियल क्राइसिस में होती तो जीवन बीमा में इतनी क्षमता थी कि वो सरकार को वापस से उसके फंक्शनल पोजीशन में लेकर आए, लेकिन अब जीवन बीमा का शेयर भी सरकार बेचने पर है। A A I airports, toll roads और स्पोर्ट्स स्टेडियम्स, वेयर हाउसेस को भी बेचने का सरकार ने कहा है। बजट प्रपोजल 2021 और 22 के 6 पिलर्स हैं। First, health and wellbeing, second, physical and financial capital and infrastructure, third, inclusive development and aspirational India, fourth, strengthening human capital, fifth, innovation and R and D, sixth, minimum governance and maximum governance.
Union Budget 2021 से एक चीज़ क्लियर हो चुकी है, जो मार्केट को चाहिए था वो उसे मिल गया है, लेकिन जनरल पब्लिक को जो मिलना चाहिए, जो एडवांटेजेस मिलना चाहिए वो क्या है और कब मिलेंगे, वो शायद हमें 22 के बजट में पता चलेगा। Union Budget 2021 में एक और इंटरेस्टिंग बात है कि फाइनेंस मिनिस्टर NirmalaSitharaman को मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स को 4,800 करोड़ देने का वादा किया था और फिर जब एस्टिमेटेड वैल्यू 5,000 करोड़ की माइनॉरिटी डिपार्टमेंट में दी तो NirmalaSitharaman ने 4,000 करोड़ ही सैंक्शन किए। अब बने रहिए Indian Media Book के साथ and thank you for watching.